एपिसोड 61 के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है जूरियो फैंग को, और जूरियो फैंग काफ़ी ज़्यादा अटपटा सा लग रहा है मुझे बोलने में, अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, इसलिए मैं सिर्फ इसे फैंग कहूँगा, ठीक है। सो आप लोग समझ जाइएगा। तो गाइस यहाँ पे अपन को एपिसोड एपिसोड 61 के स्टार्टिंग में दिखाते हैं फैंग को, और मैं बता देता हूँ ये सिर्फ फैंग का शरीर है और जो इसके अंदर आत्मा है वो रियल वाले ओवरलोड की है, रियल वाले, फेक वाले ओवरलोड की नहीं। और जो असली वाला फैंग है उसकी आत्मा तो ओवरलोड के असली शरीर के अंदर है। तो यहाँ पे जो जूरियो फैंग की बॉडी के अंदर जिसकी आत्मा है वो ओवरलोड है। तो गाइस अपन इसको ओवरलोड ही कहेंगे। सो यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड को, जो कि जो कि पेन जैसे दिखने वाले पेंसिल का यूज़ कर रहा रहता है और पेपर भर रहा रहता है, पेपर कंप्लीट कर रहा होता है। यहाँ पे इसका एग्जाम चल रहा है। सो यहाँ पे ये लिख रहा होता है, तभी जो है ना इसके पेन की नोकी टूट जाती है और फिर जो ओवरलोड है वो उस पेन को उठा के, पेन जैसे पेंसिल को उठा के देखने लगता है और कहता है ये तो सच में बहुत ज़्यादा नाजुक है। और फिर ऐसा कहते हुए वो उस पेंसिल को पेंसिल के ऊपर अपने किसी स्पेल का यूज़ करने लगता है। तभी यहाँ पे दिखाते हैं एक चौक उड़ती हुई आती है और ओवरलोड के सिर से टकरा जाती है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो जो टीचर रहता है वो चिल्ला रहा होता है और वो बोल रहा होता है, जूरियो फैंग ये तुम्हारा मिडिल टर्म है और तुम यहाँ पर ये क्या कर रहे हो। और फिर दिखाते हैं जो ओवरलोड है वो खड़ा हो जाता है और टीचर से बोलता है मैं तुम्हें मार डालूंगा। ओवरलोड की ये बात सुन के पूरी क्लास उसकी तरफ ही देखने लगती है और यहाँ पे लोग ओवरलोड कह रहा होता है सब लोग यहाँ पे चुप क्यों हो गए। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है किसी लड़की को जो कि ओवरलोड की तरफ ही देख रही होती है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं टीचर को जो कि जो कि ओवरलोड से कहते हैं जूरियो फैंग क्या आपको सच में लगता है कि अगर आप अच्छे ग्रेड लाते हो तो आपको कुछ भी करने की अनुमति मिल जाएगी जैसा भी आप चाहते हो। और फिर वो आगे बोलता है मैं तुम्हारा टीचर हूँ और तुम्हें मुझे मारने का कोई अधिकार नहीं है। दिखाते हैं टीचर अपने हाथ का इशारा ओवरलोड की तरफ करते हुए कह रहे होते हैं आज शाम को तुम यहाँ इसी क्लास में रुकना, मैं तुम जो तुमने किया है ना अभी उसके बाद में तुम्हारे पेरेंट्स को यहाँ स्कूल में बुला रहा हूँ। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं डीमन लॉर्ड को जो कि अपने किसी स्पेल का टीचर के ऊपर यूज़ कर रहा होता है, पर वो नोटिस करता है उसका स्पेल वर्क नहीं कर रहा है। और फिर दिखाते हैं सारे क्लासरूम वाले उसी की तरफ देखने लगते हैं सारे बच्चे। और फिर यहाँ पे जो ओवरलोड है वो सोच रहा होता है अरे मेरे मंत्र ओ ये यहाँ काम नहीं कर रहे हैं, इस दुनिया में लगता है कि कोई जादू ही नहीं है। और फिर दिखाते हैं ओवरलोड अपने डेस्क से पेपर उठाता है और टीचर के पास जाता है और उसके डेस्क के ऊपर पेपर रखते हुए कहता है मैं इसे कर चुका। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो ओवरलोड है वो क्लास छोड़ के बाहर चला जाता है और टीचर उसे कह रहे होते हैं तुम कहाँ जा रहे हो, मैं सच में तुम्हारी माँ को फ़ोन करके यहाँ स्कूल में बुलाऊंगा, भले ही मुझे उन्हें अस्पताल से क्यों ना यहाँ पे बुलाना पड़े, मैं ये कंफर्म करूँगा कि वो यहाँ स्कूल आएँ। और फिर टीचर ओवरलोड का पेपर हाथ में ले लेते हैं और कह रहे होते हैं आखिर उस बच्चे की प्रॉब्लम क्या है, उसने ये क्या लिखा है। और फिर वो आगे बोलते हैं इस तरह के एटीट्यूड के साथ उसे फ्यूचर में कुछ नहीं मिल पाएगा। और फिर देखते हैं वो फिर देखते हैं जो ओवरलोड है ना वो उसका पेपर देखते हैं और काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि जो ओवरलोड है ना उसने उस पेपर के अंदर क्वेश्चनों का आंसर देने के बजाय अपने स्पेल से लिख चुके रहते हैं। और फिर जो टीचर है वो चिल्लाते हुए कह रहे होते हैं जूरियो फैंग तुम अभी यहाँ क्लास में वापस आओ। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड को जिसने कान के अंदर उंगली रख ली होती है और बोल रहा होता है वो मक्खियों की तरह कितना ज़्यादा भिन बनाता है। और फिर वो आगे बोलता है उसको तो ग्रेटफुल होना चाहिए कि मैंने उसे मारा नहीं। हमें यहाँ पे स्कूल के बाहर ग्राउंड का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे ग्राउंड के किसी कोने में ओवरलोड बैठा हुआ रहता है और कह रहा होता है ये दुनिया तो सच में बहुत बोरिंग है।
और फिर डीमन लॉर्ड यहाँ पे कहता है वो एक कार एक्सीडेंट था। और फिर यहाँ पे डायरेक्ट हमें फिर इसके बाद हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे डॉक्टर्स कह रहे होते हैं उसे थेनेसेसिया दो। और फिर यहाँ पे हमें किसी लेडी को दिखाया जाता है जो कि डीमन लॉर्ड के पास ही रहती है वो, और उससे बोल रही होती है रियो फेंग क्या तुम ठीक हो। और फिर वो आगे बोलती है डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हारा डेंजर पीरियड अब ख़त्म हो गया है। और फिर वो लेडी खुद की तरफ इशारा करते हुए बोलती है लेकिन ये मैं हूँ तुम्हारी माँ। और यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड है वो प्रेजेंट में आ जाता है और वो बोलता है ऐसा क्या, वो मेरी माँ है। और फिर वो आगे बोलता है आखिर वो कौन है जो खुद को मेरी यानी कि सेबेस्टियन की माँ होने का दावा करने की हिम्मत करती है। और फिर दिखाते हैं यहाँ पे कोई बंदे आ जाते हैं जो कि ओवरलोड को जीरो फैंग करके आवाज़ देने लगते हैं। ओवरलोड वहाँ देखता है, वो कहते हैं हमारे पास कुछ काम है। फिर उनमें से एक बंदा कहता है क्या तुम बेवकूफ़ हो। और जो उन बंदों का बॉस रहता है ना जो सिगरेट पी रहा है वो कहता है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। ओवरलोड उस बंदे से कहता है तुम खुद को मार डालो, मैं अभी इंसानों से छोटी छोटी बात करने के बिल्कुल भी मूड में नहीं हूँ। बात सुनने के बाद उन तीन में से एक बंदा आगे बढ़ता है और ओवरलोड को लात मार के लात मारता है और उससे कहता है तुम बाहर में जाओ। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड नीचे गिर जाता है उसकी लात पड़ने की वजह से। और फिर दिखाते हैं वो तीनों बंदे आते हैं और फिर उनका जो बॉस रहता है वो ओवरलोड से कहता है मैंने तुमको लंबे समय से नहीं देखा और तुमको बॉल मिली है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड रहता है ना वो यहाँ पे फिर से अपने किसी स्पेल का यूज़ करने लगता है उन लोगों के ऊपर। और ये देख के उनमें से एक बंदा आगे बढ़ता है और ओवरलोड के चेहरे पे एक ज़ोरदार लात मारता है, जिसकी वजह से जो ओवरलोड का दांत रहता है ना वो टूट के मुँह से बाहर आ जाता है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड को उनमें से दो बंदे अपनी लातों से पीट रहे होते हैं और कह रहे होते हैं ये तुम क्या बड़बड़ा रहे हो छोटे बच्चे, और आखिर तुम्हारी आंखों में ऐसा क्या है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो उनका बॉस रहता है वो बोलता है बहुत अच्छे, अब बंद करो। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ये लोग ओवरलोड को किसी ग्राउंड के पिलर से टिका देते हैं और इनमें से एक बंदा बोल रहा होता है उस बच्चे की वजह से मेरे जूते बर्बाद हो गए। और दूसरा जो उनका बॉस रहता है वो ओवरलोड को उठा रहा होता है। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है एक बंदा बोल रहा होता है बॉस इस बच्चे के पास तो बस इतने ही पैसे थे। और फिर जो बॉस है वो उससे कहता है थोड़ा रुको, यहाँ तक कि इस तरह के बच्चे के पास भी कुछ मीट होता है। और फिर जो बॉस है वो ओवरलोड को उठाने लगता है और कहता है तुम अपना ये डेड गेम खेलना बंद करो। फिर वो बंदा आगे कहता है हे बच्चे क्या तुम जिया युवा को जानते हो, मैंने सुना है कि तुम वो लड़की तुम्हारे साथ घूमती है और क्या कहते हैं तुमसे होमवर्क के लिए एडवाइस मांगती है। और फिर वो जो बॉस बंदा है वो ओवरलोड से आगे कहता है मेरी बात अच्छे से सुनो, वो लड़की मेरी है, क्या क्या तुम मुझे सुन पा रहे हो, उसे छोड़ दो वरना हम तुम्हें अच्छे से ठीक कर देंगे और ये बात याद रखना। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड है वो एकदम से अपना सर उठाता है और फिर उस बंदे की तरफ एकदम से झपट्टा मारता है और जो उस बंदे की गर्दन रहती है ना उसके ऊपर खतरनाक वाली बाइट कर देता है। ये देख के उसके दोनों चमचे काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। और फिर यहाँ पे दिखाया जाता है वो उस बंदे को जो कि दर्द के मारे जोर जोर से चिल्ला रहा होता है। और फिर यहाँ पे जो दो बंदे रहते हैं ना वो ओवरलोड को देख के कह रहे होते हैं अरे लगता है कि ये पागल हो गया है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड को जो कि उसकी गर्दन छोड़ ही नहीं रहा होता है, अच्छे से खतरनाक तरीके से बाइट कर रहा होता है, काट रहा होता है। और दिखाते हैं वो अपने एक हाथ से सिगरेट उठाता है और उस बंदे के चेहरे पे लगा देता है और वो बंदा बहुत जोर से चिल्लाता है। फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है डायरेक्ट।
स्कूल के अंदर ओवरलोड को जिसको पट्टियाँ बन चुकी रहती हैं और फिर यहाँ पे टीचर रहते हैं जो कि ओवरलोड की मोम से बात कर रहे होते हैं, यानी कि फैम की फैम फैंग की मोम से। वो कहते हैं मिस जूई आप अपनी बॉडी का ख्याल रखा करो प्लीज़। और फिर वो आगे बोलना स्टार्ट करते हैं, जो जूरियो फैंग है ना वो इन दोनों काफ़ी ज़्यादा अजीब एक्ट कर रहा है, वो बिल्कुल भी नॉर्मल एक्ट नहीं कर रहा है, वो एकदम बोल्ड हो गया है बहुत ज़्यादा ही। यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड रहता है वो फिर किसी किसी स्पेल को बड़बड़ाने लगता है, उसका यूज़ करने की कोशिश कर रहा होता है बट वो वर्क ही नहीं कर रहा होता है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ये देख के जो उसका टीचर है ना वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है ये अजीब हरकतें करना बंद करो, ये काफ़ी ज़्यादा अनोइंग है। फिर दिखाते हैं जो टीचर है वो उसकी मोम से कह रहा होता है, हालांकि ये लड़ाई उन सीनियर स्टूडेंट ने शुरू की होगी ऐसा लगता है, और हाल ही में हो सकता है वो लोग इसे परेशान भी करते रहते होंगे, लेकिन जो आपका बच्चा है ना उसने उस स्टूडेंट की गर्दन पर काट लिया और उस स्टूडेंट की आंखों को सिगरेट की बट से जलाने वाला था ये, लेकिन उसकी किस्मत अच्छी है कि वो बच गया, उसे ज़्यादा चोट नहीं आई, नहीं तो ये मामला इतना सिंपल नहीं होता। और फिर जो टीचर है वो आगे बोलता है, आपका बच्चा कब से मेरे प्रति इतना ज़्यादा कठोर हो गया, उसने आज मुझे क्लासरूम में जान से मारने की धमकी दी थी, और वैसे ये मेन प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप उसका पेपर देखो, ये देखो उसने क्या करके रखा हुआ है, उसने क्या कहते हैं आंसर शीट में अजीब सी ड्राइंगें बना के रखी हुई हैं। और फिर जो टीचर है वो आगे बोलते हैं, मुझे उससे आशा थी कि वो कॉलेज एंट्रेंस एग्जाम में नंबर वन आएगा, लेकिन ऐसा लगता नहीं कि अब ऐसा होगा। और फिर दिखाते हैं जो उसकी मॉम है वो टीचर से बोलती है मुझे माफ़ कर दो, मैं उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रही हूँ, इसलिए आप मुझे उसके लिए दोष दे सकते हो। और फिर वो आगे बोलती हैं मैं जब वापस आऊँगी तो मैं उससे डेफिनेटली बात करूँगी। दिखाते हैं फैंग की मम्मी और ओवरलोड दोनों स्कूल के अंदर चलते हुए बाहर जा रहे होते हैं, तभी जो फैंग की मम्मी है वो थोड़ा दीवार से टिक के रुकती हैं और ओवरलोड से कहती हैं, रियो फैंग मुझे पता है कि मैं एक भयानक माँ हूँ और शायद अगर मेरी फ़िज़िकल कंडीशन बेहतर होती तो मैं तुम्हारी बेहतर देखभाल कर सकती थी और फिर शायद तुम इस तरह नहीं दिखते। ये सुनने के बाद ओवरलोड कहता है, हैं मैं कैसा दिखता हूँ, उसमें क्या दिक्कत है। और ओवरलोड आगे कहता है, अपना ढोंग कम करो महिला और मुझे बताओ तुम सच में क्या सोचती हो। ये सुनने के बाद जो फैंग की मम्मी है वो बोलती हैं क्या, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा होता ये क्या बड़बड़ा रहा है। और फिर जो ओवरलोड है वो आगे बोलता है, मैं जो करना चाहता हूँ वो करने के लिए मेरी अपनी फ्रीडम है और इस दुनिया में मुझे कोई भी नहीं रोक सकता है, और आप जैसी एक प्रॉपर महिला कभी भी मेरी माँ बनने के लायक नहीं हो, आप एक क्वालिफाइड वुमेन नहीं है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं फैंग की मम्मी को जिनको कुछ हो जाता है वो अपने मुंह पे हाथ रखती हैं और ज़ोर से खांसने लगती हैं और वहीं पे बैठ जाती हैं और ज़ोर ज़ोर से खांस रही होती हैं। और फिर दिखाते हैं ओवरलोड को जो कि उनसे मुँह फेर लेता है और वहाँ से जाने लगता है और कहता है, बेवकूफ़ औरत तुम अपनी लाइफ फोर्स को जलाओ और मरो। ऐसा कहते हुए वहाँ से जाने लगता है। तभी जो उसकी मॉम रहती है वो बोलती हैं, रियो फैंग मुझे मत छोड़ के जाओ प्लीज़। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड उसके ओवरलोड मुड़ता है और फैंग की मम्मी की तरफ जाने लगता है और सोच रहा होता है इस भयानक लेडी के लिए ये सबसे अच्छा होगा कि मैं इसे अभी ही मार दूं, इसका जीवन ख़त्म कर दूं, लाइफ एंड कर दूं। और ऐसा कहते हुए उनकी तरफ जाता ही है और मारने के लिए अपना हाथ उठाता ही है। तभी वो देखता है कि जो फैंग के मम्मी है ना, उनके हाथ में थोड़ा खून लगा हुआ है और ये ज़रूर उनके थोड़ा मुंह से निकला होगा। और फिर तब यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड है उसको फैंग के कुछ मेमोरीज याद आने लगती हैं, जिसमें फैंग के मदर फैंग को चुप करा रही होती हैं, रो मत, चुप हो जाओ। और फिर दिखाते हैं दूसरी मेमोरीज में जहाँ पे फैंग के मदर फैंग का सूलेश बांध रही होती हैं और उससे कह रही कह रही होती हैं तुमने आज काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आज मेरा छोटा लड़का बहुत ज़्यादा हैंडसम लग रहा है। और फिर दिखाते हैं तीसरी मेमोरीज में जिसमें कोई फैंग के मम को मार रहा होता है और उन्हें विच कहता है और बाहर निकलने को कहता है। और फिर बाद में दिखाते हैं एक और मेमोरी को जिसमें जो फैंग की मोम रहती हैं वो फैंग से कह रही होती हैं अब से माँ तुम्हारा ख्याल रखेगी हमेशा, और उसको खाना खिला रही होती हैं। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं ओवरलोड को जो सर पकड़ लेता है और कहता है ये क्या क्या ये डम मेमोरीज मुझे कुछ शुरू करने नहीं दे रही हैं, लेकिन मुझे ऐसा फील क्यों हो रहा है। और फिर वो जो ओवरलोड है वो फैंग की मम्मी की तरफ देखने लगता है और फिर कुछ सोचता है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो ओवरलोड है उसने फैंग की मम्मी को उठा लिया रहता है और अपने साथ ले जा रहा होता है और सोच रहा होता है ये दुनिया काफ़ी ज़्यादा डम है, बोरिंग है और ये सच में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग दुनिया है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं दूसरी दुनिया का सीन जहाँ पर रियल फैंग रियल फैंग ओवरलोड की बॉडी के अंदर होता है और उसके हाथ की अंगूठी चमक रही होती है और उसकी वजह से जो ओवरलोड जो डीमन लॉर्ड है उसके हाथ में थोड़ा दर्द हो रहा होता है और वो कह रहा होता है क्या ये गॉड टियर किसी रीज़न की वजह से ऐसा कर रहा है, ऐसा रिएक्ट कर रहा है, लेकिन उसने पहले कभी ऐसा नहीं किया। और फिर वो आगे सोचता है रहने भी दो, अभी मेरे पास दूसरी चीज़ों के बारे में सोचने का टाइम नहीं है, फ़िलहाल मुझे यहाँ पर फोकस करने की ज़रूरत है, मुझे उसे हराने। फिर वो कार्डिस की तरफ देखते हुए कहता है मुझे उसे हराने और अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई तरीका कोई तरीके किसी तरीके के बारे में सोचने की ज़रूरत है। और यहीं पर जो अपना ये वाला एपिसोड है वो एंड हो जाता है।